हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि जब छत बनती है यानी कि लिंटर पड़ता है तो किस तरह से आगे की जो डिज़ाइन होती है, फ्रंट डिज़ाइन, इसको छज्जा भी बोल सकते हैं, उसको किस तरह से बनाया जाता है पीओपी के द्वारा। आज मैं यही आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप लोग देख सकते हो कि शटरिंग लग चुकी है और उसके बाद इस पर ऑयल लगा दिया गया है। उसके बाद जो पीओपी वाले मिस्त्री हैं वो कील ठोक रहे हैं और कील ठोक कर पीओपी की डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए, ये है पीओपी और इसको ये लोग मतलब कि मिला के और फैला रहे हैं और इस पे पहले डिज़ाइन बनाएंगे और उसके बाद इसे छज्जे के पास यानी कि फ्रंट पे रखेंगे। वो भी मैं आप लोग को दिखाऊंगी कि कैसे रखते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए इनके पास एक सांचा होता है जिसके द्वारा ये लोग बनाते हैं। पहले इसको फैला देंगे और थोड़ा सा ये जब सख्त हो जाएगा तो जो डिज़ाइन आपको चाहिए होता है वैसा ये सांचा हमको दिखाते हैं और आपको सेलेक्ट करके बताना होता है कि ये वाली डिज़ाइन हमें चाहिए, तो बस उसी सांचे से ये लोग वो डिज़ाइन बनाते हैं। तो ये देखिए, ये है वो सांचा जिसमें डिज़ाइन बनी हुई है और ये इसी तरह से खींच खींच के और ये डिज़ाइन तैयार कर देंगे और बस इसे फ्रंट पर रखेंगे। ये देखिए, वो डिज़ाइन जो मुझे चाहिए था वो इन्होंने तैयार कर दिया है और इसको डिज़ाइन के अनुसार कट करके और फ्रंट पर रखेंगे। ये लोग अपने अनुसार बनाते हैं। कुछ लोग पीओपी को फ्रंट पे ही रख के और उसकी डिज़ाइन बनाते हैं, लेकिन ये लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईंटे का सपोर्ट लगा रहे हैं, कील भी इन्होंने ठोक दी है जिसके द्वारा ये कट करके इस डिज़ाइन को वहाँ पर रख सकें और उसके बाद एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन तैयार कर सकें। तो ये देखिए, जो हिस्सा इन्होंने कट करके रखा था उसे लगाना स्टार्ट कर चुके हैं। ईंटें और कील के सहारे से इस पूरी डिज़ाइन को ये बनाएंगे और बहुत ही सुंदर सी डिज़ाइन निकल कर आएगी गाइज। मैंने तो बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन रखी है, बहुत सारे लोग तो बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइनें देते हैं, अलग अलग तरीके की जो भी डिज़ाइन होती है पीओपी के द्वारा ही बनती है। तो यहाँ पे अब ये ईंटें को पीछे रख के और जो कील इन्होंने ठोकी थी ना उसके सहारे इसको टिका रहे हैं और फिर छोटे-छोटे टुकड़ों को जोड़कर एक डिज़ाइन तैयार करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे किस तरह से ये लोग डिज़ाइन तैयार कर रहे हैं। मुझे तो पहले समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये लोग कैसे बनाएंगे, क्योंकि कभी मैंने डिज़ाइन बनाते हुए नहीं देखा था। पहली बार देख रही थी तो मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था और इनसे बहुत सारे क्वेश्चन भी कर रही थी कि किस तरह से क्या होता है, किस तरह से आप लोग इसको रिपेयर करते हो। और जो लोग अपना नया घर बनवा रहे हैं तो मैं ये वीडियो इसलिए शेयर कर रही हूँ कि थोड़ा सा आइडिया उनको भी मिल जाए जो लोग नहीं जानते हैं मेरी तरह। मुझे तो बिल्कुल भी पता नहीं था कि ये किस तरह से बनाया जाता है। और ये जो आप सांसें देख रहे हो ना, इस सब को ये लोग रिपेयर करते हैं ताकि जब लिंटर पड़े तो बिल्कुल क्लीन और बिल्कुल अच्छी सी डिज़ाइन निकल के आए।
और ये देखिए, ये है वो सांचा जिससे ये पूरी डिज़ाइन इन्होंने बनाई है। छोटा सा है देखने में, लेकिन कितनी सुंदर सी डिज़ाइन इन्होंने तैयार कर दी है। आप देख ही रहे हो, बहुत ही सुंदर लग रही है ये। और ये है फाइनल लुक, पूरा इन्होंने डिज़ाइन जो है वो बना दिया है और ये बहुत ही सुंदर भी लग रहा है। आप लोग भी बताइएगा कि कैसा लग रहा है आप लोगों को। और जो आप लोग ये ब्लैक ब्लैक देख रहे हो कि ये तो वाइट था, ब्लैक हो गया है, तो इस पे लगाया गया है गाड़ी का जो वेस्ट मोबाइल होता है ना उसको, क्योंकि इससे क्या होगा जब लिंटर पड़ेगा तो ये पीओपी अपने आप छूट कर निकल जाएगी और जो डिज़ाइन है वो लिंटर में बहुत ही अच्छे तरीके से छप जाए, इसीलिए इस मोबाइल को लगाया जाता है। तो ये भी ज़रूरी था आप लोगों को बताना, क्योंकि ये जानकारी भी बहुत ज़रूरी है। तो बस गाइज, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो अभी के लिए बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.